आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने snapchat के अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, वो भी परमानेंटली। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने snapchat account को परमानेंटली डिलीट या फिर डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं। तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम लोग डिलीट करना चाहते हैं लेकिन हम लोगों को वो ऑप्शन नहीं मिलता है, और इसी साइकोलॉजी की वजह से जो ऐप के ओनर्स होते हैं वो आ, जो डिलीट करने का ऑप्शन होता है आईडी को आपकी, उसको काफ़ी ज़्यादा अंदर छुपा के रखते हैं ताकि काफ़ी लोग अकाउंट को डिलीट ना कर पाएँ। तो सबसे पहले आपको डिलीट करने के लिए snapchat account ओपन करना है और उस आईडी को लॉगिन कर लेना है जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं, उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है जिसे आप डिलीट परमानेंटली करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने snapchat ओपन कर लिया है और वो वाली आईडी मैंने लॉगिन कर रखी है जो मुझे डिलीट करनी है। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे प्रोफाइल वाला आइकन बना हुआ है। अब इस पर आपको टैप कर देना है। अब जैसे ही आप टैप करते हैं यहाँ पे ये आईडी है मेरी रितेश सिंह के नाम से, ये मैंने बनाई थी स्पेशली इसी वजह से आपको डेमो देने के लिए। तो यहाँ पे आप देखिए ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। अब इसके बाद यहाँ पे राइट साइड में सबसे ऊपर की तरफ आपको सेटिंग का आइकन यहाँ पे मिल जाएगा। तो सेटिंग के आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। अब सेटिंग के आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप नीचे तक सर्च कर चुके होंगे या फिर आपने पहले कभी किया होगा ट्राई, तो कभी भी आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है कि कहाँ से आप अपनी आईडी जो है वो डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल यहाँ पे जाना है सपोर्ट में, और सपोर्ट में जाना है आपको आई नीड हेल्प में। तो आई नीड हेल्प पे हम लोग टैप कर देते हैं और आई नीड हेल्प के बाद आपको यहाँ पे देखिए ढेर सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको और किसी ऑप्शन में नहीं जाना है, आपको जाना है माई अकाउंट एंड सिक्योरिटी में। तो माई अकाउंट एंड सिक्योरिटी में आप जैसे जाएंगे यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, जैसे account information, my account is compromise या फिर लॉक्ड। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन एक देखने के लिए मिल जाता है डिलीट माई अकाउंट, जो कि चौथा ऑप्शन है। तो डिलीट माई अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप डिलीट माई अकाउंट पर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको ढेर सारी चीज़ें दिख रही हैं कि आ, मतलब कि snapchat account कैसे डिलीट करना है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हैं, हालांकि इसको आप पढ़ सकते हैं लेकिन मैं आपको इसकी समरी बता देता हूँ कि इसमें सिंपली लिखा है कि अगर आप मतलब अपने अकाउंट को डिलीट करते हैं, अकाउंट पोर्टल में जाके अपनी आईडी पासवर्ड डालते हैं, तो आपका जो अकाउंट है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। और 30 दिन तक अगर आप चाहते हैं कि आपको अपना अकाउंट चाहिए तो आप लॉगिन करेंगे तो आपका अकाउंट ऑटोमेटिकली रीएक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप 30 दिन तक भी लॉगिन नहीं करते हैं तो डीएक्टिवेट रहेगा 30 दिन तक, और उस 30 दिन के बाद आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी यहाँ पे आप देखिए how to delete your Snapchat account के जस्ट नीचे अकाउंट्स पोर्टल लिखा हुआ है, अकाउंट्स पोर्टल पे आपको क्लिक कर देना है। अब अकाउंट पोर्टल पे जैसे ही आप करेंगे यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ आपको अपना यूज़र नेम भरना है और नीचे की तरफ आपको पासवर्ड वाले सेक्शन में आपको अपना पासवर्ड फिल कर देना है। ठीक है, तो मैं अपना पासवर्ड जो है वो फिल कर देता हूँ।
और पासवर्ड हमने फिल कर दिया और हम लोग कंटिन्यू करते हैं। और कंटिन्यू करने के बाद आप यहाँ पे देख लीजिए कि जो अकाउंट है वो डीएक्टिवेट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अगर चाहें तो अपना अकाउंट जो है वो डीएक्टिवेट कर सकते हैं। और डीएक्टिवेट करने के बाद 30 दिन तक आप लॉगिन मत करिए, आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। और अगर आपका मन बदलता है कि आपको नहीं, मुझे मेरा अकाउंट वापस चाहिए, तो आप 30 दिन के पहले अपना अकाउंट का जो आईडी पासवर्ड है उसे डाल के अपना जो अकाउंट है उसे दोबारा से एक्टिवेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.